News room live sponsored by Chandragupta academy top floor Rama Govind palace Rewa.
नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। प्रदेश की दिन भर की चार बड़ी खबरों के साथ आपके बीच हाजिर हुए हैं। सबसे पहले Madhya Pradesh की बड़ी खबर। Madhya Pradesh कांग्रेस में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। बजट सत्र में राज्यपाल मंगूभाई पटेल के अभिभाषण का बहिष्कार कर पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष जीतू पटवारी अलग थलग पड़ गए हैं। कमलनाथ साफ कह चुके हैं कि उन्हें इस फैसले से उनके इस फैसले से पार्टी का कोई लेना देना नहीं है। अब इस पूरे घटनाक्रम पर जीतू पटवारी का भी बयान आया, उसके बाद बीजेपी ने इस पर काउंटर किया। कांग्रेस छोड़ बीजेपी में शामिल हुए परिवहन मंत्री गोविंद सिंह राजपूत ने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा, कांग्रेस पर हमलावर हुए और कहा उन्होंने कहा कि इनकी गुटबाजी सड़क के बाद अब विधानसभा में भी देखने को मिल रही है। कांग्रेस में नेता प्रतिपक्ष, अध्यक्ष और अन्य पद पाने की जंग चल रही है। ये सब एक दूसरे को अंदरूनी टांग खिंचाई चल रही है इनकी पार्टी में। इन्हें पद चाहिए, पद मिल नहीं रहा तो सामने से नमस्कार और पीछे से कुर्सी खींचने की लड़ाई शुरू हो चुकी है। सत्र के दूसरे दिन विधानसभा जीतू पटवारी भी पहुंचे थे। उन्होंने कहा, मेरे नेता जो चाहते हैं वो मुझे करना चाहिए। मेरे नेता कहते हैं कि सदन की गरिमा को रखकर सरकार को क्रिटिसाइज़ करना है तो उनके अनुभव को कोई चुनौती नहीं दे सकता। मेरी तो हस्ती ही नहीं है, मैं तो उनके पैरों की धूल हूँ। मैं मानता हूँ कि कमलनाथ जी जैसे अनुभवी व्यक्ति जो कहते हैं उसको सबको आत्मसात करना चाहिए। ये जिस तरह का पूरा घटनाक्रम कल हुआ उसके बाद से जीतू पटवारी बैकफुट पर थे। कमलनाथ ने जो बयान दिया सदन में, उसके बाद शिवराज सिंह चौहान ने उनके बयान का समर्थन किया। तो यानी कांग्रेस के अंदर ही ये तमाम चीज़ें हो रही थी जिस पर बीजेपी ने चुटकी ली है। <coughs> दूसरी खबर की बात करते हैं। केंद्रीय पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी मंगलवार को ग्वालियर दौरे पर थे। दोपहर में वो शहर का ऐतिहासिक किला देखने पहुंचे। इसी दौरान मानसिंह महल में गंदगी देखने पर वो बुरी तरह भड़क गए। इस बात को लेकर उन्होंने विभाग के अफसरों को जमकर फटकारा। साथ ही ये तक कह दिया कि क्या मैं झाड़ू लगाने आऊँगा। ग्वालियर फोर्ट पहुंचने के बाद जी किशन रेड्डी ने मानसिंह महल देखा, जहां यहाँ जब वो दुर्ग की दीवार देखने जा रहे थे तो सीढ़ियों पर गंदगी देखकर भड़क गए। केंद्रीय मंत्री का दौरा था ग्वालियर में और ग्वालियर में किले में जब वो पहुंचे थे, महल देखने पहुंचे थे और वहां गंदगी का जो आलम था उसे देखकर वो भड़क गए थे और उन्होंने साफ तौर पे अधिकारियों को फटकार लगाई, यहाँ तक कहा कि क्या ये सफाई अब मैं करूँगा। अगली खबर की बात करते हैं। अगली खबर है Madhya Pradesh में मौसम का मिजाज फिर से तेजी से बदल रहा है। भोपाल, खंडवा और आसपास के इलाकों में सोमवार शाम को हल्की बारिश हुई। मौसम वैज्ञानिक पीके साहा के मुताबिक 10 मार्च तक इसी तरह का मौसम बना रहेगा। इंदौर और भोपाल में अभी बादल छाए रह सकते हैं। सागर, जबलपुर और रीवा में, रीवा संभागों में बुधवार से बारिश बारिश शुरू हो सकती है। इस, इससे दिन और रात के तापमान में गिरावट आ सकती है। मौसम करवट ले रहा है, लेकिन इससे जो गेहूं की फसल है उसे वो प्रभावित हो सकती है, उसे नुकसान हो सकता है। लेकिन अभी अटकलें यही हैं कि अगले दो से तीन दिन में Madhya Pradesh में मौसम बदलेगा, बारिश हो सकती है। रीवा संभाग के ज़िलों में भी बादल, हल्के बादल आज देखने को मिले। दिन का तापमान धीरे धीरे कम हो रहा है, रात में हल्की बूंदाबांदी के आसार है और तेज़ बारिश भी हो सकती है।
आखिरी खबर की बात करते हैं, प्रयागराज से रीवा खेप आ रही थी, बड़ी खेप। नशे के खिलाफ जो शिकंजा है वो लगातार कसता जा रहा है। तकरीबन ढाई लाख रुपए की कोरेक्स जब्त की गई है, 1400 सीसी बरामद की गई है। ये पूरा मामला रीवा जिले की सुहागी पुलिस ने नशे के खिलाफ ये पूरा कोर्स ऑफ एक्शन तैयार किया था। भारी मात्रा में कोरेक्स की खेप पकड़ी है। सूत्रों की माने तो यूपी के प्रयागराज से एमपी ये आ रही थी गाड़ी, 1400 सीसी नशीली कफ सिरप बरामद हुई है। तस्कर मौके से फरार हो गए हैं। फिलहाल सुहागी पुलिस जो कार है एमपी सत्रह सी ए ग्यारह बत्तीस को जब्त कर थाने में खड़ा कराया है और तमाम एनडीपीएस एक्ट के तहत कार्रवाई की जा रही है। सुहागी थाना प्रभारी बीसी विश्वास ने बताया कि 6 मार्च की रात एक मुखबिर ने नेशनल हाईवे 30 के रास्ते प्रयागराज की ओर मारुति स्विफ्ट कार जिसका नंबर एमपी सत्रह सी ए ग्यारह बत्तीस है, में नशीली कफ सिरप की तस्करी होने की सूचना दी थी। मुखबिर के माध्यम से ये जानकारी मिली, गश्त बढ़ा दी गई और एन एच थर्टी स्थित प्रतीक्षालय के पास एक संदिग्ध कार दिखी, जिसे पुलिस ने पुलिस के नज़दीक पहुंचते ही तस्कर अंधेरे का फ़ायदा उठाकर भाग गए थे, लेकिन जब्त कर ली गई है। जांच चल रही है। एनडीपीएस एक्ट के तहत पूरी कार्रवाई कर दी गई है। तो ये थी प्रदेश की दिन भर की चार बड़ी खबरें। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए Vindhya टाइम्स के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama Govind Palace, Rewa.